पितृपक्ष के महीने में अगर सपने में आपको आपके पूर्वज अथवा मृत परिजन दिखाई देते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण संकेत होता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल तीज त्यौहार और धर्म पर। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि से पितृपक्ष आरंभ होते हैं और अश्विन मास की अमावस्या को पितृपक्ष की समाप्ति होती है। इसे सर्व पितृ अमावस्या भी कहा जाता है। हिंदू धर्म में पितृपक्ष के महीने का महत्व बहुत ही अधिक होता है। माना जाता है कि इस दिन सभी पितृगण पितृलोक से पृथ्वी पर अपने परिजनों से मिलने के लिए आते हैं, अर्थात मृत परिजन इस महीने में अपने परिजनों से मिलने के लिए आते हैं और उन्हें आशीर्वाद देकर जाते हैं। इस महीने में पितरों को प्रसन्न करने के लिए लोग श्राद्ध, तर्पण, पिंडदान आदि कार्य करते हैं। पितरों की आत्मा की शांति के लिए दान धर्म किए जाते हैं। दोस्तों, हमारे पितृ हमारे परिवार का सुरक्षा कवच होते हैं, इसलिए अपने पितरों को अर्थात मृत परिजनों को कभी दुखी अथवा अपमानित नहीं करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो मनुष्य अपने पितरों को प्रसन्न करता है वह जीवन में कभी दरिद्रता और दुखी नहीं होता है। पितरों के आशीर्वाद से उसे हर कार्य में सफलता ही मिलती है, जीवन का हर सुख उसे मिल पाता है। वह संसार में कीर्ति और मान सम्मान की प्राप्ति करता है। दोस्तों, गरुड पुराण में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मृत्यु के पश्चात कुछ लोग स्वर्ग लोक में जाते हैं और वहीं कुछ लोग नर्क को जाते हैं, तो कुछ लोग प्रेत बनकर पृथ्वी लोक पर ही निवास करते हैं। जिन मनुष्यों की मृत्यु अकाल मृत्यु अथवा आत्मघात से होती है, ऐसे लोगों का श्राद्ध किए जाने पर भी उद्धार नहीं होता है और वे प्रेत योनि में ही परिजनों को दुख पहुंचाते हैं। जो लोग अपने पितरों का श्राद्ध नहीं करते हैं, उनके पितरों की आत्मा भी प्रेत योनि धारण करके उनके घर में निवास करती है और यही प्रेत घर में विविध प्रकार के संकट पैदा करते हैं और परिवारजनों को नाना प्रकार के कष्ट प्रदान करते हैं। इसी के साथ जो लोग अपने पितरों का श्राद्ध करते हैं, उनकी पूजा करते हैं और पितरों के लिए दान आदि करते हैं, उनके पितृ अत्यंत संतुष्ट होकर उन्हें आशीर्वाद प्रदान करते हैं। गरुड पुराण में भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को पितृ के संबंध में कई महत्वपूर्ण संकेत बताए हैं, जिनसे मनुष्य को पता चलता है कि उसके पितृ उससे प्रसन्न है अथवा दुखी है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जब भी पितृ घर में प्रवेश करते हैं अथवा मनुष्य के सपने में आते हैं तो उसे अलग-अलग प्रकार के संकेत देते हैं। ये संकेत मनुष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। कई पितृ अपने परिजनों की सुरक्षा हेतु पृथ्वी पर आकर उन्हें संकेत देते हैं, उन्हें भविष्य के आने वाले संकटों के बारे में सूचित करते हैं।
वहीं कुछ संकेत ऐसे भी होते हैं जो शुभ फलदायक माने जाते हैं। हमारे पितृ अपने सपनों के माध्यम से संपर्क करने का प्रयास करते हैं, इसलिए हमें अपने सपनों में उनके द्वारा जो भी संकेत मिलते हैं उसे कभी दुर्लक्ष्य नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में कुछ ऐसे ही महत्वपूर्ण संकेत बताए गए हैं। अगर आपको भी सपने में मरे हुए परिजन दिखाई देते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। इसके साथ ही दोस्तों, हमारे पितृ अदृश्य रूप में भी हमारे घर में प्रवेश करते हैं। इसका प्रमाण गरुड पुराण में मिलता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मृत्यु के बाद मनुष्य की जीवात्मा को वायु रूप में शरीर प्राप्त होता है, जो कभी नष्ट नहीं होता है, और इसी वायु रूप में पितृ अपने परिवार से मिलने के लिए आते हैं, किंतु वे मनुष्य को कभी दिखाई नहीं पड़ते हैं। लेकिन उनके होने का एहसास मनुष्य को अनेक प्रकार के संकेतों के माध्यम से पता चल ही जाते हैं। आइए जान लेते हैं कि भगवान श्री कृष्ण के अनुसार सपने में मरे हुए परिजन को देखने पर कौन से संकेत मिलते हैं। सबसे पहली बात, यदि आपके पितरों का उद्धार नहीं हुआ है, वे प्रेत योनि में ही मृत्यु लोक में भटक रहे हैं, तो वे पितृ पक्ष के दौरान आवाहन करने पर भूख प्यास से व्याकुल होकर अपने परिवारजनों के घर में प्रवेश करते हैं। यदि सपने में घोड़ा, हाथी, बैल अथवा मनुष्य का विकृत रूप दिखाई पड़े तो समझ जाइए कि पितरों की मुक्ति नहीं हुई है और वे आपसे अत्यंत ही दुखी हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात, श्री कृष्ण कहते हैं कि यदि पितृ पक्ष के महीने में कोई व्यक्ति सपने में खुद को जंजीरों से बंधा हुआ देखता है अथवा सपने में मरा हुआ पूर्वज गंदे मैले वस्त्र पहना हुआ दिखाई पड़े तो समझ लीजिएगा कि उस व्यक्ति की पितृ अत्यंत ही दुखी है और उसको प्रेत योनि प्राप्त हुई है। ऐसा होने पर अपने पितरों की संतुष्टि के लिए दान और श्राद्ध अवश्य करना चाहिए। तीसरी बात, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि यदि पितृ पक्ष के महीने में कोई ऐसा सपना आता है जिसमें कोई पशु अथवा जानवर मनुष्य की वाणी में बोलता हुआ दिखाई दे अथवा कुत्ता, बैल, गाय आदि प्राणी मनुष्य की तरह बात करते हुए दिखाई पड़ते हैं, तो इसका यह अर्थ होता है कि आपके परिजन की आत्मा को शांति नहीं मिली है, वह इसी लोक में भटक रहे हैं। उनकी आत्मा की शांति के लिए उपाय करने चाहिए। अगर सपने में पूर्वज बैल की सवारी करता हुआ दिखाई पड़े तो समझ लीजिएगा कि पितृ उससे बहुत ही नाराज है। चौथी और महत्वपूर्ण बात, पूर्वजों के संकेत कुछ इस प्रकार से दिखाई दे। यदि सपने में आपके मरे हुए परिजन आपसे कुछ मांग रहे हैं तो ऐसे सपने को कभी दुर्लक्ष्य नहीं समझना चाहिए। ये सपने का अर्थ ये है कि आपके मृत परिजन की आत्मा की मुक्ति नहीं हुई है और वे इसी पृथ्वी लोक पर प्रेत योनि में भटक रहे हैं। आपके पितरों की कोई अधूरी इच्छा रह गई है और जिस कारण से वे मुक्ति प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। इसके लिए आपको जरूरतमंद लोगों को दान करना चाहिए और अपने परिजन की उस अधूरी इच्छा को पूर्ण करना चाहिए।
पांचवी बात बताने से पहले आप सभी से मेरा निवेदन है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन प्रेस करने के बाद कमेंट बॉक्स में अपने पितृ का नाम लिखते हुए उन्हें प्रणाम जरूर कीजिए। तो पांचवी बात यह है कि यदि सपने में आपको मृत परिजन आपके सिर पर हाथ फिरते हुए दिखाई देते हैं तो इस सपने का अर्थ ये है कि वे आपसे बहुत ही प्रसन्न यानी कि खुश हैं। इस सपने को बहुत ही शुभ स्वप्न समझना चाहिए। आपके पूर्वज आपको यह संकेत दे रहे हैं कि आपके जीवन में कुछ बहुत ही अच्छा होने वाला है और वे सदैव ही आपके साथ खड़े हैं। छठी बात, पूर्वजों का आपकी ओर हाथ बढ़ाना। गरुड पुराण के अनुसार अगर सपने में आपके पूर्वज आपकी ओर हाथ बढ़ाते हुए दिखाई देते हैं तो ये एक बहुत ही शुभ स्वप्न है। आपके पूर्वज आपको यह संकेत दे रहे हैं कि आप जो भी काम कर रहे हैं उससे वे पूरी तरीके से संतुष्ट हैं और वो आपको उस कार्य में अवश्य ही सफलता प्राप्त करवाएंगे। सातवीं बात, पूर्वजों का अचानक से अदृश्य हो जाना। अगर सपने में आपको आपके पूर्वज दिखाई देते हैं और वे अचानक से ही अदृश्य हो जाते हैं तो यह स्वप्न अशुभ माना जाता है। आपके पूर्वज आपको यह संकेत दे रहे हैं कि आने वाले समय में आपके ऊपर कोई बड़ा संकट आने वाला है, इसलिए आपको सावधान हो जाना चाहिए। आठवीं बात, सपने में पूर्वजों को क्रोध करते हुए देखना। अगर सपने में आपको आपके पूर्वज क्रोधी अवस्था में दिखाई देते हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके पूर्वज आपसे नाराज हैं। आप जो भी कार्य कर रहे हैं उसमें आपको नुकसान हो सकता है और वे आपको उस कार्य को ना करने की सलाह दे रहे हैं। नवी बात, सपने में पूर्वजों को रोते हुए देखना। अगर सपने में आप अपने पूर्वजों को रोते हुए देखते हैं तो ये एक बहुत ही अशुभ संकेत माना जाता है। आपके जीवन पर कोई बड़ी विपदा आने वाली है और आपके पूर्वज उस विपदा को देखकर दुखी हो रहे हैं और आपको पहले ही उस संकट के बारे में सूचित कर रहे हैं। दसवीं बात, यदि सपने में आपको आपके पूर्वज स्वस्थ अवस्था में दिखाई देते हैं, उनके मुखमंडल पर तेज दिखाई देता है, उनके वस्त्र चमकीले और सफेद रंग के दिखाई देते हैं, तो आपके पितरों को मुक्ति मिल चुकी है, आपको ऐसा समझना चाहिए। अगर आपको सपने में आपके पूर्वज दूर आकाश में बादलों पर बैठे हुए दिखाई देते हैं तो ये एक बहुत ही शुभ संकेत है। आपके पितृ आपसे अत्यंत प्रसन्न हैं और आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। और वहीं अगर आपके पूर्वज गंदे मैले वस्त्रों में दिखाई देते हैं तो ये एक अशुभ संकेत माना जाता है। आपके पूर्वजों को बहुत दुख और यातनाएं मिल रही है। तो दोस्तों, इस प्रकार से गरुड पुराण में सपनों में पूर्वज दिखाई देने के कुछ महत्वपूर्ण संकेत बताए गए हैं, जो कि मैंने आप सभी को बताने का पूरा प्रयास किया है। अगर आपके मन में कोई प्रश्न है या आपको अलग से कोई स्वप्न दिखाई देता है तो मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपका रिप्लाई कमेंट के माध्यम से ही दूंगी। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आप मेरी आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप अपने पूर्वज को प्रणाम करना मत भूलिएगा।
मिलती हूँ एक और नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।